नमस्ते, मैं अभिनव Lighthouse Souls से आपका स्वागत करता हूँ। आज हम एक guided NLPexerci करेंगे अपने बुरे मेमोरीज़ को चेंज करने के लिए, दुख भरी मेमोरीज़ को भुलाने के लिए। तो सबसे पहले जो भी मेमोरी है जो आपको परेशान कर रही है या दुख दे रही है, कोई भी पास्ट की मेमोरी हो, उसको अपने जहन में लेके आए। जो भी मेमोरी आप उससे दूर जाना चाहते हैं उसको अपने जहन में लेके आए। वेरी नाइस। तो अब आप जिस, जब आपने उस मेमोरी को अपने माइंड में लेके आए हो तो आप देखो कि माइंड में क्या होता है। कोई पिक्चर बन रही है या कोई आवाज़ आ रही है या कोई फीलिंग हो रही है आपको अपनी बॉडी में, उसको सिर्फ नोटिस करो। कैसी, और अगर पिक्चर है तो कैसी पिक्चर बन रही है, बड़ी पिक्चर है, कलर है, कैसी पिक्चर है, थ्री डी पिक्चर है, या फीलिंग है तो कैसी फीलिंग है, हॉट कोल्ड कैसी फीलिंग आ रही है, क्या सेंसेशन हो रहा है, उसको सिर्फ नोटिस करो। नाउ अब ये जो मेमोरी है, इस मेमोरी को फ्रीज कर लो, इस मेमोरी को पूरी तरह से फ्रीज कर लो और इसको छोटा कर दो। अगर इमेज है तो छोटा कर दो, फीलिंग है तो उसको छोटा कर दो। अब इस मेमोरी के एंड में चले जाओ, स्किप कर दो, डायरेक्ट इस मेमोरी के एंड में चले जाओ और उसको भी फ्रीज कर दो। और उसको जब आपने फ्रीज कर दिया है तो इमेजिन करो एक ब्राइटनेस कंट्रोल है, ठीक है, वो ब्राइटनेस कंट्रोल का आप अप कर दो ब्राइटनेस कंट्रोल, और वो पूरी मेमोरी ऐसे सोचो वाइट हो गई है, पूरी मेमोरी वाइट हो गई है, रियली क्विकली वाइट हो गई है। अब ये एक्सरसाइज को तीन बार करेंगे, तो अब सेकंड बार वापस करते हैं। मेमोरी को जहन में लेके आओ, उसकी सब मोडालिटी नोटिस करो, विजुअल है, ऑडिटरी है या फीलिंग वाइज आ रही है। फ्रीज कर दो उसको, छोटा कर दो, स्किप करो, skip to the end of the memory, बिल्कुल एंड में चले जाओ, उसको भी फ्रीज कर दो। इमेजिन करो पूरी मेमोरी वाइट हो गई है, पूरी वाइट हो गई है, ठीक है। अब वापस से एक बार हम करेंगे, मेमोरी को लेके आओ जहन में, देखो किस वजह से रिप्रेजेंट हो रही है, उसको फ्रीज कर दो, छोटा कर दो, मेमोरी के डायरेक्ट एंड में चले जाओ, उसको भी फ्रीज कर दो और पूरा वाइट कर दो।
Very nice. अब इस मूवी के एंड में अपने आप को देखो और इमेजिन करो कि आप उस मूवी को बैकवर्ड्स चला रहे हो, पीछे चला रहे हो, ठीक है? तो सब चीज़ ऐसे सोचो, फटाफट ऐसे सोचो, सब चीज़ पीछे हो रही है। जैसे एक मूवी पीछे जा रही है तो सब उस मेमोरी के जो भी कैरेक्टर्स हैं वो सब पीछे जा रहे हैं, साउंड्स भी पीछे जा रहे हैं। अगर कोई फीलिंग आपके अंदर जिस तरह से हो रही थी वो भी ऑपोजिट डायरेक्शन में फीलिंग हो रही है। तो एक ऐसा सीन है जिसमें सब कुछ पीछे जा रहा है, तो फील करते जाओ कि ये पूरी मूवी पीछे जा रही है, ठीक है? नाउ अब ये जो एक्सरसाइज है ये आपको क्विकली, जितना आप क्विकली करोगे उतना आपका ब्रेन अच्छे से रिप्रोग्राम होगा। इसको क्विकली जब जब मेमोरी आए उसको फ्रीज़ करो, जैसे मैंने बताया फ्रीज़ करो, छोटा करो, एंड में जाओ उसको फ्रीज़ करो, एक इमेजिन करो पूरी वाइट हो गई है और वापस पीछे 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 जाते जाओ। ऐसे सोचो सब कुछ चीज़ें पीछे जा रही है, ठीक है? तो ये चीज़ को आप जितना रिपीटेड बार करोगे, जितना क्विकली करोगे, उतना आप अच्छे से रिप्रोग्राम कर पाओगे अपने आप को। और ओवर टाइम कुछ ही दिन में आपको फ़र्क लगने लगेगा। आप ये पता कर पाओगे कि जितना आप ये प्रैक्टिस करोगे उसके बाद ये मेमोरीज़ बार-बार आपके माइंड में प्ले होना बहुत डिफ़िकल्ट होते जाएगा। तो इस तरह से हम NLP के थ्रू अपने इन बुरी मेमोरीज से बाहर आ सकते हैं। ये एक्सरसाइज करने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, गॉड ब्लेस यू।